Good morning friends, welcome back to a channel MyCute Homegarden. तो आज जिस ब्यूटीफुल फ्लावरिंग प्लांट की मैं बात करने जा रहा हूँ ये है helicrysum. Helicrysum से रिलेटेड बहुत सारे इंटरेस्टिंग फैक्ट आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। बात करेंगे इसकी केयर और प्रोपगेशन की, और आपको बता देता हूँ कि ये जो फ्लावर है अगर आप चाहें तो बहुत ही लंबे समय तक आप इसको अपने पास जो है वो सेव करके रख सकते हैं। ये फ्लावर जो है वो इतनी जल्दी जो है वो मुरझाता नहीं है। कैसे, ये इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेशन भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। तो इस प्लांट को helicrysum के अलावा paper flower, straw flower, everlasting flower या cut flower के नाम से भी जाना जाता है। paper flower या straw flower इसको इसीलिए कहते हैं क्योंकि जब आप इसको टच करेंगे इसकी फ्लावर की लीफ को तो आपको महसूस होगा कि इसके जो फ्लावर्स के पेटल हैं वो बिल्कुल आर्टिफिशियल फ्लावर, प्लास्टिक फ्लावर या paper flower की तरह जो दिखाई देते हैं। आपको रियल फ्लावर का जो फील है वो इसके ऊपर नहीं आएगा। तो आज इसी की केयर से रिलेटेड मैं आपके साथ बात करने वाला हूँ। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें। तो सबसे पहले मैं बात कर लेता हूँ सनलाइट की। देखिए, इस प्लांट को फुल सनलाइट से लेकर और पार्शल सनलाइट पसंद है। लगभग चार से छः घंटे की जो सनलाइट है अगर आप इसको देते हैं तो इसके ऊपर बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग जो है वो होती है। हालांकि ये पार्शल शेड में भी बहुत अच्छी फ्लावरिंग कर लेता है, लेकिन इसके फ्लावर जो है वो सनलाइट के अंदर ही ओपन होते हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं। सेकंड नंबर पे मैं बात करता हूं सोइल की। इस प्लांट को ग्रो करने के लिए किसी भी तरह की सोइल का इस्तेमाल किया जा सकता है। इस प्लांट को वेल न्यूट्रिशन सोइल जो है वो पसंद नहीं होती। इसका मतलब ये है कि जब भी आप इस प्लांट को ग्रो करने के लिए सोइल तैयार करें तो उसके अंदर जो खाद की मात्रा है वो कम से कम होनी चाहिए। मतलब आप इसके, लेकिन मिट्टी को आपको वेल ड्रेन बनाना होगा, ये बहुत ज़रूरी है। तो वेल ड्रेन सोइल बनाने के लिए आप इसमें forty percent garden soil, forty percent sand या बालू का इस्तेमाल कर सकते हैं और ट्वेंटी या टेन परसेंट के आसपास जो है आप इसमें वर्मी कंपोस्ट या गोबर की खाद का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो इसके अंदर नीम खली का इस्तेमाल भी किया जा सकता है, वो ऑप्शनल है। अगर आपके पास है तो आप उसका इस्तेमाल जो है वो ज़रूर कीजिए। तो सोइल की मैंने बात की, तो किसी भी तरह की सोइल में बहुत आसानी से ग्रो हो जाता है। तो आप देख सकते हैं कि मैंने भी कुछ इसी तरह की जो सोइल है वो प्रिपेयर की है।
आपको इसकी साउंड सुनाता हूँ, ध्यान से सुनिए। जब आप इसको ऐसे अपनी उंगलियों से हिलाते हैं तो उसकी आवाज़ बिल्कुल पेपर की तरह होती है, जैसे आप किसी रैपर को क्रश कर रहे हैं। इसीलिए इसको paper flower भी कहते हैं। आपको बताने जा रहा था कि इसको everlasting flower जो है वो क्यों कहते हैं। देखिए, everlasting क्योंकि ये जो फ्लावर है, जो इसकी पेटल्स है, वो बिल्कुल पेपर या प्लास्टिक फ्लावर की तरह हैं। तो आपको क्या करना है कि इस फ्लावर को जो है आपको तोड़ लेना है। जो नीचे वाली स्टिक है जिस पे फ्लावर लगा हुआ है वो तो सूख जाएगी आपकी, तो आपको यहाँ से इसको हटा लेना है और किसी भी तार के अंदर या किसी भी जो स्टिक है उसके अंदर आप इसको लगाकर जो है अपने ड्राइंग रूम या बेडरूम में रख सकते हैं। और यकीन मानिए कि ये जो फ्लावर है वो जल्दी से मुरझाने वाला नहीं है, क्योंकि ये रियल फ्लावर की तरह बिल्कुल भी बिहेव नहीं करता है। तो अब मैं बात कर लेता हूँ वाटर की, कि इस प्लांट को जो है वो वाटर कैसे देना है। तो आपको बता देता हूँ कि ये जो प्लांट है इसको मॉइस्चर बहुत पसंद है। तो मैं कहूँगा कि इसको जो है वो रेगुलरली वाटरिंग आपको करनी है। तो सोइल को आपको ड्राई अप होने नहीं देना है। सोइल के अंदर हमेशा मॉइस्चर बना के रखिए। तो अगर आप सोइल के अंदर मॉइस्चर बना के रखते हैं तो ये बहुत अच्छी जो फ्लावरिंग है वो करता है। बात कर लेता हूँ इसके फर्टिलाइज़र की। तो फ्रेंड्स, फर्टिलाइज़र में इसको किसी खास फर्टिलाइज़र की जो ज़रूरत है वो बिल्कुल भी नहीं होती है। गोबर की खाद आप इसके अंदर डाल सकते हैं। उसके बाद मैं बात करता हूँ टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी को। देखिए, इस प्लांट को जो है वो ह्यूमिडिटी पसंद है और ह्यूमिडिटी के साथ इसको हॉट टेम्परेचर भी पसंद है। हालांकि ये विंटर का फ्लावरिंग प्लांट है और कुछ ऐसी जगह है जहाँ पर टेम्परेचर 30 से 35 डिग्री से ऊपर नहीं जाता, ये पूरा साल फ्लावरिंग कर सकता है। और आपको बता दूं कि अगर आप इसकी थोड़ी बहुत केयर करें और मई और जून की गर्मी में अगर आप इसको थोड़ा सा सेव कर लें तो ये फ्लावर जो है आपके लिए पैरलिन फ्लावर बन सकता है। वैसे ही एनुअल फ्लावर है, तो इसको जो है वो ह्यूमिड और हॉट एनवायरनमेंट जो है पसंद होता है, लेकिन बहुत ज़्यादा हॉट एनवायरनमेंट को ये पसंद नहीं करता है। फ्रॉस्ट को ये बिल्कुल भी टॉलरेट नहीं कर पाता है, तो फ्रॉस्ट में ये फ्लावर जो है वो बहुत अच्छी ब्लूम नहीं करता है। इस चीज़ का ध्यान आपको बहुत ज़्यादा रखने की ज़रूरत है, ये बात आप ध्यान रखिए।
बात करता हूँ मैं उसकी प्रोनिंग की, तो आपको बता देता हूँ कि इस प्लांट को जो है वो प्रोनिंग बिल्कुल भी पसंद नहीं होती है, तो आपको इस प्लांट को प्रोन बिल्कुल भी नहीं करना है। लेकिन जो डेड फ्लावर हैं, देखिए आपको दिखाता हूँ कि बहुत सारे फ्लावर जो वो ओपन हो चुके हैं, ये देखिए, ये देखिए इस टाइप से, तो इसके अंदर सीड फॉर्म होंगे। तो इस तरह के जब डेड फ्लावर हो जाए तो आप उनको रिमूव कर दीजिए ताकि और अच्छी फ्लावरिंग जो है इसके ऊपर हो सके। और जब मैं इसके सीड कलेक्ट करूँगा तो वो भी आपके साथ मैं ज़रूर शेयर करने वाला हूँ। तो प्रोनिंग आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। लेकिन डेड फ्लावर को रिमूव करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ये चीज़ आपको अपने माइंड के अंदर जो है वो डाल के रखनी है। उसके बाद मैं बात करता हूँ उसको ग्रो करने की। देखिए ये जो प्लांट है वो सीड से बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है और मैंने भी इसको जो है वो सीड से ही ग्रो किया है। लगभग लगभग तीन से साढ़े तीन महीने के अंदर इसने जो है वो सीड से ग्रो करने के बाद फ्लावरिंग करनी शुरू कर दी। और फ्लावर जो होते हैं इसके बहुत ही ब्यूटीफुल फ्लावर होते हैं, जैसा कि आपको नज़र आ रहा है। दो कलर है मेरे पास, गोल्डन और येलो। बहुत सारे रंगों में ये आपके गार्डन में आपके गार्डन की खूबसूरती को बढ़ाता है। अब मैं बात कर लेता हूँ डिजीज़ की, कि इस प्लांट को जो है वो कौन-कौन सी डिजीज़ अफेक्ट कर सकती है। वैसे तो आपको बता दूं कि ये जो प्लांट है वो डिजीज़ फ्री होता है, लेकिन कभी-कभी इसके अंदर जो वो एस्टर येलो वायरस का इफेक्ट देखा गया है। और एस्टर येलो वायरस के अंदर क्या होता है कि जो उसकी लीफ होती है वो पीली पड़ने लग जाती है, जैसा कि आपको नज़र आ रहा होगा, ये देखिए पीली पड़ने लग जाती है, येलो हो जाती है एस्टर वायरस येलो वायरस के इफेक्ट से। तो इसको सुरक्षित करने के लिए आपको क्या करना होगा कि ये जो लीफ है, जितनी भी येलो लीफ आपको नज़र आ रही होंगी, स्पॉट नज़र आएंगे, उनको आप रिमूव कर दीजिए, या फिर कोई भी इंसेक्टिसाइडल जो सॉप है उसका इस्तेमाल करके आप इनको रिमूव कर सकते हैं। तो लीफ रिमूव कर दीजिए, अगर कर्ल वगैरह भी नज़र आए तो आप इसको रिमूव कर दीजिए। तो इस तरीके से आप अपने प्लांट को जो है वो बहुत लंबे समय तक सुरक्षित रख सकते हैं। और ये फ्लावर जो है वो बेहद ही खूबसूरत नज़र आता है। तो उम्मीद करूँगा कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें। Thanks for watching my video. We will meet in next video.